exercise 7.2 question 1 for each of the given equations give the step 2 be used to separate the variable and then solve it question 1 में दिया था x 7 equal to 8 ये दिया था तो इसको हम step by step इसका solution निकालेंगे तो step 1 में क्या होगा step 1 तो इसमें से हमें क्या करना पड़ेगा ये तो इस variable है variable को free करना पड़ेगा मतलब x को free करना पड़ेगा x इसमें variable है तो इसमें हम क्या करेंगे इसमें ये जो x minus 7 है इसके साथ अगर हम 7 add कर देंगे तो 8 दोनों साइट से add करना पड़ेगा तो क्या होगा ये दोनों सब्स्ट्रेक हो जाएगा तो finally क्या होगा x equal to 8 plus 7 हम क्या लिख सकते है 15 लिख सकते है ये होगा x का वेलो तो x का वेलो हमने निकाल दिया तो कैसे निकाला इसमें हम add 7 to both sides तो ऐसे हमने निकाला तो ये बन गया है इसका solution तो ऐसे करना पड़ेगा इसका solution हम ऐसे करेंगे पह step 1 होगा step 1 equal to तो हम क्या करेंगे x plus 9 है इसमें minus 9 करेंगे और ये जो right hand side है एक हो गया left hand side एक हो गया right hand side तो left hand side में value है x plus 9 और right hand side में value है 15 तो subtract करेंगे minus 9 both side तो both side minus 9 subtract करेंगे तो 15 minus 9 होगा तो इसके bracket में हम क्या लिखेंगे subtract 9 from both side एसे होगा असका solution तो इन दोनों में cancel होगे x equal to कितना आएगा तो 6 आएगा तो ये होगा असका solution question c step 1 step 1 में हम क्या करेंगे x plus 4 equal to 3 है तो इसमें हम क्या करेंगे x plus 4 है तो इसमें 4 minus करेंगे 3 से 4 minus करेंगे तो इसमें plus है तो minus करना बढ़ेगा तभी इसमें x free होगा तो हम लिखेंगे subtract subtract 4 from both the sides तो इसे लिखना परेगा इसका bracket में तो x equal to कितना आएगा minus 1 आएगा question d x plus 6 equal to 16 है तो इसमें हम x plus 6 को इसे लिखेंगे equal to 16 लिखेंगे इसमें से 6 minus करेंगे इसमें से 6 minus करेंगे तो bracket में क्या लिखेंगे subtract subtract 6 from the both side from the both sides तो इसे लिखेंगे तो x equal to कितना आएगा इन दोनों में तो cancel हो जाएगा cancel होने की बाद क्या आएगा x equal to आएगा 10 यह होगा असका answer question e x minus 4 equal to कितना है minus 1 है इसमें क्या है minus 4 है तो हमें क्या करना परेगा plus 4 करना परेगा तो दोनों साइड हम plus 4 करेंगे तो उसमें हम क्या लिखेंगे add 4 to both sides तो ऐसे लिखेंगे both sides तो दोनों दरब हम जब 4 add करेंगे तो यह minus यह plus तो x free हो जाएगा इसमें कितना आएगा plus 3 आएगा यह ओनेगा इसका answer question f में दिया है x plus 7 equal to 2 इसमें कोई बार नहीं हम सिप 7 को यहां से हटा रहेंगे तो x plus 7 है तो उसमें हम minus 7 करेंगे तो minus 7 जब करेंगे तो right hand side में भी हम minus 7 करना परेगा हमें तो हम packet में लिखेंगे subtract subtract 7 from both sides ऐसे लिखेंगे तो हमने किया क्या subtract किया तो इसमें यह 7 minus होगे x equal to कितना आएगा minus 5 आएगा यह होगा उसका answer question z में दिया है x minus 11 equal to 1 दिया है तो x minus 11 है अगर हम plus 11 करेंगे तो क्या होगा यह x free हो जाएगा मतलब variable free हो जाएगा तो इधर right hand side में 1 है 1 के साथ भी 11 हम add करेंगे तो bracket में लिखेंगे add 11 to both sides तो ऐसे लिखेंगे तो ऐसे लिखने की बाद हमें इसको solution करना परेगा तो x इन दुनों को दुनों subtract हो जाएगा minus 11 plus 11 equal to 0 हो जाएगा मतलब x equal हमें मिलेगा 12 यह होगा उसका answer question is 6 minus x equal to 4 दिया है तो हम क्या करेंगे इसमें step 1 में हम करेंगे इसमें 6 positive है तो x negative है तो हम इसमें negative 6 करेंगे और इसमें भी 4 के साथ minus 6 करेंगे तो इसमें हम लिखेंगे subtract 6 from both sides तो ऐसे करेंगे both sides तो जब subtract 6 करेंगे तो इसके साथ यह cancel होगे minus x रहेगा और इसमें से subtract होगे minus 2 रहेगा next step में क्या होगा step 2 भी हम इधर कर सेकते है step 2 multiply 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 minus sign both sides एसे कर सकते हैं हम तो multiply minus sign both sides तो हम क्या करेंगे इसमें minus करेंगे तो step 2 में हम ऐसे minus करेंगे तो minus के साथ minus multiply होगे इसमें plus रहेगा और इसमें भी plus 2 रहेगा तो यह बनेगा उसका answer question 2 for each of the given equation give the step that you will use to separate the variable and then solve it step 1 में हम x को free करने के लिए इधर 3 multiply होगा है तो 3 को हम divide करेंगे मलब 3 x divide 3 तो 15 by 3 bracket में लिखेंगे divide both sides by 3 तो इसमें हम क्या करेंगे 3 की साथ इसको cancel करेंगे इसकी साथ इसको cancel करेंगे तो 5 होगा तो x equal तो हमें मिलू मिलेगा 5 इसी तरह हम इसका solution निकालेंगे x by 3 की साथ अगर हम 3 multiply करे और 9 की साथ अगर 3 multiply करे तो इसमें से यह cancel होगे x free होगा तो हम लिखेंगे multiply multiply both sides by 3 तो 3 से हमने both sides multiply किया तो ऐसे लिखेंगे तो 3 की साथ यह 3 cancel होगा तो x equal to 9 3 कितना हैगा 27 यह बनेगा उसका answer इस question में हमें स्रिफ divide करके multiplication करके जो भी करना है add subtraction करके finally x को free करना है मतलब x का भीलो निकालना है तो x by 6 equal to minus 1 6 को अगर हम multiply करेंगे तो 6 6 की साथ cancel हो जाएगा तो step 1 करेंगे एक step में ही इसका solution निकल के आएगा x by 6 into 6 equal to minus 1 into 6 होगा तो इधर हम लिखेंगे multiply multiply both sides by 6 तो 6 से हमने both sides multiply किया तो इसके साथ यह cancel होगा इन दोनों को multiply करेंगे तो minus 6 आएगा इधर x रहेगा तो x का value हमें मिला 6 यह होगा उसका answer question d का solution होगा 9x equal to 6 दिया है तो step करेंगे एक step में ही इसका answer आएगा तो 9x को हम 9 से divide करेंगे इधर 6 है 6 को भी 9 से divide करेंगे तो इधर लिखेंगे divide both sides by 9 तो 9 से हमने divide किया तो इसे लिखना पड़ेगा तो इसके साथ यह cancel होगा तो x का value हमें मिलेगा 2 by 3 यह बनेगा उसका answer question e e में एक step में ही इसका solution आजाएगा तो इसमें 5 divide है तो 5 को हमें क्या करना पड़ेगा multiply करना पड़ेगा 5 हम इधर multiply करेंगे minus 2 into 5 इधर multiply करेंगे bracket में हम लिखेंगे multiply both sides by 5 तो इसे लिखेंगे तो इसके बाद इसके साथ ही cancel होगा तो x equal to 5 to the 10 मतलब minus 10 आएगा इसका answer question f 9 x equal to minus 2 तो यह बहुत easy होगा तो इसमें 9 x की साथ multiply हो रहा है हम divide करेंगे तो यह जो minus 2 है minus 2 की साथ भी 9 divide करेंगे bracket में लिखेंगे divide divide both sides by 9 तो इसे लिखेंगे तो उसके बाद क्या होगा इस से यह cancel होगा तो x equal to भिलभा में मिलेगा minus 2 by 9 तो इह होगा उसका answer question z question z में दिया है 5 x equal to minus 7 तो इसमें step 1 करेंगे step 1 step 1 equal to 5 x by 5 करेंगे equal to minus 7 by 5 करेंगे इसमें divide करेंगे divide both sides by 5 तो 5 से divide करेंगे क्योंकि इसके साथ यह cancel होगा तो x equal to value हैगा minus 7 by 5 question h में हम 3 multiply करेंगे तो step 1 होगा step 1 equal to हम क्या करेंगे x by 3 into 3 करेंगे and 0 into 3 करेंगे इधर हम लिखेंगे multiply multiply both sides by 3 तो multiply हमने क्या क्या बोट side by 3 तो इस 3 के साथ यह cancel होगा तो इन्होंको जब multiply करेंगे तो 0 आएगा तो x equal to value होगा 0 यह होगा उसका answer तो